सू हेलो फ्रेंड्स नमस्कार आप सभी का नर्सिंग एजुकिशन की इस यूट्यूब चैनल पर मैं HR चौधरी और आप सभी का दोस्तों बहुत-बहुत हारदीक स्वागत करते हैं प्यारे दोस्तों नर्सिंग ऑफिसर की पर्मानेंट सांदार वेकेंसी जा चुकी है और सेलरी की तुबात ही क्या गरें सतर अजार से भी अधिक साब को सेलरी आपर मिलने वाली हैं बहुत अच्छी पोस्ट है आप वीडियो कंप्लीट देखना आपको पूरी जानकर इस वीडियो में मिलने वाली है तो चलिए दोस्तों आज कर वीडियो सुरू करते हैं अगर आपने हमारे इस यूट्यूब च गवर्मेंट ऑफ इंडिया डिपार्टमेंट ऑफ एटोमिक एनर्जी से आपकी वेकेंसी निकाली गई हैं दोस्तों एडवर्टीजमेंट नमबर देख सकते हैं लास्ट डेट फॉर रिसीपेंट ऑफ एफ्लिकेशन की बात करें तो च्छे जोन दोजार बाइसीज के लास के जिस कि हमें नहीं देखना हैं वह भ़तकरनी है तो ओंधें पोस्ट की बात करएं नाम रहने वाला है पाटे रहने वास्ट की दो पोस्ट है एक post ST की है और EWS की एक है और UR की एक है टोटल कितनी post हैं पाँच post है अब दोस्तों कौन कौन apply कर सकते हैं कि जन कंडिडेट ने GNM किया है या BAC nursing किया या दोनों किया है अमलब दोनों मतलब कि GNM और BAC nursing अलग लग से किया या post basic किया है तो आप लोग apply कर सकते हैं साहिक किसी भी स्टेट नर्सिंग काउंसिल से अपका registration है तो भी apply कर सकते हैं तो यह काफ़े अच्छा आपके साथ मौका है कि आप अपना forum बर सकते हैं कैसे बना है वो भी मैं आपको पूरा बताऊंगा वीडियो अंड तक जरूर देखें अब दोस्तों बात करेंगी हम next point के बारे मे तो जिसी मैंने नर्सिंग ऑफिसर की पोस्टों के बारे में आपको आपको करवा दिये गया है इसके अलावा दोस्तों यह लिमिट की बात करें तो 18 से 30 साल तक के अप्लाई कर सकते हैं जिसमें ST की 35 और OBC 33 अप्लाई कर सकते हैं फॉर्म दोस्तों क्या करना फॉर्म के लिए पूरा प्रोसेस इसमें समझा रखा है उसके अलाव मैं आपको बाता देता हूँ कि नर्सिंग की शैलरी की बात करें तो आपका 49,900 रुपे वैसिक रहेगा उसके साथ जब हम अलाउं से जोडते हैं तो 70,000 से भी आदीगा मैं ज्यादा नहीं बताऊंगा वीडियो कलंबा हो जाएगा सौर्ट एंड स्वीट आपको सारी चीज़े मैंने बता दी हैं सेलेक्शन का प्रोसेस आपका एक्जाम होगा एक्जाम में क्या क्या आएगा वो भी इसमें मैंने कर रहा है आप देख लेना मैं यह जो पीडिय का पूरा प्रोसेस दे रहा है पूरा जानकारी इसमें दे रहा है डावली डाट यह आपको देख सकते हैं हाउ टू अप्लाई के लिए आप इसमें बताया किस तरीके से पूरा आपको मेल आईडी पर सेंट करना है यह पूरा प्रोसेस में समझा रहा है ठीक है मोटी मोटी झाल झाल